Welcome to new lesson. आज के लेसन में हम ये जो ब्लॉग पेज है ना हमारा, जो कि जहां पे कोई कंटेंट नहीं है, तो हम ये ब्लॉग पेज बनाएंगे। पहले आप समझो कि ब्लॉग पेज काम कैसे करता है। अब देखो, जैसे मैंने ये website बनाई, अब मैं जितने ब्लॉग लिखूंगा वो सारे ब्लॉग ऑटोमेटिकली इस ब्लॉग पेज में आ जाएंगे। मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है, जो भी मैं ब्लॉग लिखूंगा वो ऑटोमेटिकली इस ब्लॉग पेज में अपने आप ऐड हो जाएंगे, राइट। तो ये काम करने के लिए कि हम जो भी लिखें वो इस ब्लॉग पेज में ऑटोमेटिकली ऐड हो जाए, उससे पहले हमें कुछ ब्लॉग्स लिखने पड़ेंगे, उससे पहले हमें कुछ आर्टिकल्स लिखने पड़ेंगे, ठीक है। आर्टिकल्स लिखने के लिए हम कहाँ जाते हैं, हम अपने डैशबोर्ड में जाएंगे और then आप देख रहे हो यहाँ पे एक ऑप्शन है पोस्ट, तो यहां से जाके हम नए पोस्ट लिखेंगे। तो हम अब दो तीन नए पोस्ट लिखते हैं, राइट। यहां से मैं डमी कंटेंट उठा लूंगा, डमी इमेजेस वगैरह उठा के हम अपना पोस्ट लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैं एक पोस्ट लिख के दिखाता हूं आपको, पहले एक नहीं दो तीन लिख के दिखाता हूं। तो सबसे पहले मैं जाऊंगा पोस्ट पे और एक चीज देखो आप, ये जो ब्लॉग है अभी देखो ये एकदम ब्लैंक है, अब यहाँ पे कुछ नहीं है, राइट। हम चाहते हैं हम जो भी लिखे वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ऐड हो जाए, ठीक है। तो हम वापस आएंगे, हम जाएंगे पोस्ट पे और हम करेंगे ऐड न्यू, ठीक है जी। हमने किया ऐड न्यू। अब यहां पे हमें अपने पोस्ट का टाइटल लिखना है, ठीक है। तो यहां से मैं एक टाइटल उठा लूंगा, ये लिख देता हूं मैं टाइटल, ठीक है। ये लिख दिया मैंने टाइटल। अब यहां से मैं कंटेंट लिख सकता हूं, राइट। इसके नीचे जो आप ये ऑप्शन देख रहे हो स्टार्ट राइटिंग, यहां से मैं कंटेंट लिख सकता हूं, ठीक है। तो यहां पे मैं लिखता हूं कंटेंट। अगेन मैं ये डमी कंटेंट उठा लेता हूं, यहां से उठाया मैंने, ठीक है। अब यहां के बाद मुझे सपोज करो एक इमेज चाहिए, तो आप देख रहे हो यहाँ पे प्लस का ऑप्शन है, ये रहा प्लस, इसको क्लिक करो और यहां से आप ले लो इमेज। यहाँ पे मैंने ले लिया इमेज। अब ये कह रहा है इमेज अपलोड करने के लिए, तो यहाँ पे क्लिक करो अपलोड, और ये मैंने इमेज ऑलरेडी download करके लिखी हुई है, तो यहाँ से मैंने इमेज डाल दी, ठीक है जी, इमेज डाल दी। अब वापस आए यहाँ पे नीचे देखो ऐड ब्लॉक आ रहा है, क्लिक किया। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ पैराग्राफ, ठीक है, मैंने लिया पैराग्राफ और मैं जाके आगे का कंटेंट लिखता हूँ यहाँ पे, ये लिख दिया मैंने, ठीक, मैंने और कंटेंट लिख दिया आगे का। अब आपको इसमें से कुछ बोल्ड करना है तो आप यहाँ से सेलेक्ट करो और उसको कर दो यहाँ से बोल्ड, राइट। आप जो भी चेंजेस करना चाहते हो, इटैलिक करना चाहते हो इसको इटैलिक कर दो, ठीक है, दैट्स इट। और कैटेगरी है, अब आपका ये जो ब्लॉग है वो किस कैटेगरी का है, राइट, तो वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो मैं गया यहाँ पे कैटेगरी और एक नई कैटेगरी बना देते हैं। सपोज ये है मेरा फेसबुक एड्स के बारे में, तो Facebook ads, add new category, और यहाँ पे मैंने फेसबुक एड्स को कर लिया सेलेक्ट, ठीक है। टैग आप इसमें डालना चाहते हो, टैग डाल दो, टैग डाल देते हैं फेसबुक एड्स और, uh, डिजिटल मार्केटिंग। अगेन जरूरी नहीं है टैग्स डालने, बट हम डाल देते हैं। देन ऑप्शन आ रहा है ना featured image, featured image select करो और यहाँ से लो सेट फीचर्ड इमेज, इसी इमेज को हम फीचर्ड इमेज भी बना देंगे, ठीक है, फीचर्ड इमेज। इसको कुछ नहीं करना स्क्रिप्ट को, बाकी कुछ नहीं करना आपको, बाकी आप कर दो इसको पब्लिश, पब्लिश, ठीक है। इसको यहाँ से क्लोज करो। परमा लिंक में जाके आप चाहो तो यूआरएल चेंज कर सकते हो। अभी क्या आ रहा है, व्हाट इज लोरेम इप्सम, तो इसको मैं कर देता हूँ लोरेम और इसको कर देता हूँ अपडेट, ठीक है। और यहाँ पे प्रीव्यू करते हैं जाके, ये रहा मेरा कंटेंट, ठीक है। अब वापस जाओ, अब एक बार ये ब्लॉग पेज था, इसको रिफ्रेश करो, देखो यहाँ पे आया नहीं अभी, इस ब्लॉग पेज में आया नहीं है अभी, ठीक है। तो इससे पहले कि मैं इसको आपको ऐड करके दिखाऊं कि ब्लॉग पेज में कैसे ऐड होगा, हमें एक बार ऐड करना है, बाकी टाइम अपने आप ऐड हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हो, ये यहाँ पे ये अभी भी लिखा आ रहा है, ये ऊपर ब्लॉग आ रहा है, ये सब लिखा आ रहा है, जो कि अच्छा नहीं लग रहा, ठीक है। तो इसको भी हम रिमूव करेंगे। तो इसको कैसे रिमूव करोगे, नीचे आओगे वापस और इधर आ जाओगे, ये रहा टाइटल, टाइटल से इसको कर दोगे डिसेबल और इसको कर दोगे अपडेट और इसको यहां से कर दो रिफ्रेश। देखो गया वो ऊपर वाला ब्लॉग वाला चीज गया, ठीक है। अभी बट ये यहाँ पे नहीं आ रहा, एक बार इसको यहाँ रिफ्रेश करो, यहाँ पे नहीं आ रहा है ना, तो कैसे करोगे इसको सही, यहाँ पे जाओ कस्टमाइज करो, ये वन टाइम करना पड़ेगा हमें, अब फ्यूचर में हम जो भी लिखेंगे यहाँ पे वो अपने आप ऐड हो जाएगा, राइट। तो मैंने किया कस्टमाइज और देन मैंने किया होम पेज सेटिंग्स, और यार है ना आपके पास पोस्ट पेज, ये पूछ रहा है कौन सा पेज आपका पोस्ट पेज है, तो क्लिक किया और मैंने बना दिया ब्लॉग पेज को पोस्ट पेज। देखो आ गया अपने आप यहाँ पे, और इसको कर दो यहां से पब्लिश और इसको कर दो यहां से क्लोज, ये आ गया, ठीक है। अब यहां भी ये ब्लॉग और ये सब लिखा आ रहा है, अगर आपको ये नहीं चाहिए तो कैसे हटाओगे, वापस आओ और एडिट पेज आ रहा है, यहां से एडिट पेज करो, एडिट पेज करेंगे। अब बताओ क्या करोगे, ओशियन डब्ल्यू पी सेटिंग्स एक बार ये खुल जाए और एक बार वापस खोल लो इसको। ये रहा ब्लॉग, टाइटल को कर दो डिसेबल, इसे कर दो अपडेट, ठीक है। वापस आओ, रिफ्रेश करो, एक बार रिफ्रेश हो जाए, देखो हट गया, ठीक है। अभी हमने एक पोस्ट लिखा है वो यहां पे दिख रहा है। अभी देखो मैं इसको अगर क्लिक करता हूं ऐसे, तो यहां पे दो दो बार इमेज दिख रही है, दिख रही है, एक फीचर्ड इमेज भी दिख रही है और एक दूसरी इमेज भी दिख रही है। अब अगर मैं इसको रिमूव करना चाहता हूं तो मैं क्या करूंगा, बहुत ही सिंपल है, मैं करूंगा कस्टमाइज, ठीक है, सिंपल करोगे कस्टमाइज, और यहां पे एक ब्लॉग सेटिंग्स का आपको ऑप्शन दिखेगा, ब्लॉग सेटिंग्स। देखो ब्लॉग का ऑप्शन आ रहा है, क्लिक करो और ब्लॉग में देखो सिंगल पोस्ट आ रहा है ना, सिंगल पोस्ट, इसे क्लिक करो। अब देखो ऊपर दिख रहा है फीचर्ड इमेज, इसको यहां से अनचेक कर दो, कर दिया अनचेक। अभी आ रहा है ना नाम वगैरह आ रहा है, ये टैग वगैरह आ रहा है, ये भी रिमूव करना चाहते हो तो इस मेटा को यहां से अनचेक कर दो। गया, देखो सारा यहां से डिटेल गया, गया ना, और इसे कर दो पब्लिश।
पब्लिश कर दिया। अब इसे क्लोज कर दो। अब ये रहा देखो, वापस जाओ मेन पेज पे और इधर जाओ ब्लॉग पे, ये रहा देखो आ रहा है। अब हम एक दो और ब्लॉग लिखते हैं, एक, एक दो और आर्टिकल्स लिखते हैं। वो कैसे करोगे, वापस जाओगे पोस्ट पे, ऐड न्यू। अब देखो एक काम आप यहां कर सकते हो, हमें बार बार सेटिंग्स चेंज करनी पड़ रही है ना, कि ऊपर से टाइटल ना आए, ये ना आए, वो ना आए, तो ये बार बार ना करना पड़े तो हम क्या कर सकते हैं, आप पोस्ट में जाओ और ऑल पोस्ट पे जाओ, इसको हम कर सकते हैं डुप्लीकेट। यार है ना, व्हाट इज लोरेम इप्सम, देखो इसके नीचे ऑप्शन आ रहा है ये डुप्लीकेटर। ये कल याद है आपको हमने एक प्लगइन इंस्टॉल किया था एसेंशियल एड ऑन्स, तो उसमें ये डुप्लीकेशन का ऑप्शन है, तो इससे क्लिक करो और इसको कर लो डुप्लीकेट। ये देखो डुप्लीकेट हो गया। अब इसको यहां से करो एडिट। अब हम नया ब्लॉग इसी को चेंज कर देते हैं, ठीक है। कैसे करोगे, तो सपोज करो ये है मेरे ब्लॉग का टाइटल, तो ये टाइटल उड़ाया मैंने और ये लिख दिया, प्लस देखो ये आ रहा है ना परमालिंक, इसे भी चेंज कर दो, एडिट करो, इसको कर देते हैं कम फ्रॉम, कर देते हैं सेव, और ये यहां से हम उड़ा देते हैं इमेज, यहां से उड़ा देते हैं, ये भी यहां से उड़ा देते हैं, ये भी यहां से उड़ा देते हैं, ठीक है। अब वापस लिख देते हैं हम चीजों को। तो सपोज करो मैंने यहाँ ये लिखा, उठाया और यहाँ ये लिखा। अब मुझे एक इमेज चाहिए, तो नीचे देखो ब्लॉक का ऑप्शन आएगा, ये आ गया ब्लॉक का ऑप्शन, ऐड करो, यहाँ पे लो इमेज, अपलोड, ये दूसरी इमेज ले लो, ठीक है। अब इस इमेज के नीचे आओ, ये देखो टेक्स्ट का ऑप्शन आ रहा है, ये हेडिंग का ऑप्शन है वैसे, तो इसको रिमूव कर दो, प्लस कर दो, यहाँ पे ले लो, कहाँ गया पैराग्राफ, वापस जाओ और यहाँ से इसको कर लो कॉपी, ठीक है। अब सपोज आप नीचे एक चीज डालना चाहते हो which is for more info visit our main website और click here to visit now. अब चाहते हो आप कि जैसे ही कोई click here to visit now को क्लिक करे वो आपकी वेबसाइट पे पहुंच जाए। तो फॉर एग्जांपल मैं ये लिंक देना चाहता हूं अपनी वेबसाइट का, मैं चाहता हूं जैसे कोई इसे क्लिक करे मेरी वेबसाइट पे पहुंच जाए। तो इसे मैंने सेलेक्ट किया, देन मैंने ये ऑप्शन देख लो लिंक, ये क्लिक किया, यहाँ पे मैंने पेस्ट किया और यहाँ पे मैंने हिट किया, ठीक है, ये ऊपर चला गया, इसको मैं कर देता हूं यहाँ से नीचे, आ गया नीचे, ठीक है। और अब मैं इधर नीचे आऊंगा और इधर कैटेगरी का ऑप्शन है, ये कैटेगरी फेसबुक ऐड है, सपोज इसकी मैं कैटेगरी डालना चाहता हूं गूगल एड्स, तो यहाँ पे मैं डाल दूंगा कैटेगरी, यहां से मैंने कैटेगरी डाल दिया, गूगल एड्स कैटेगरी आ गई। Tag digital marketing plus suppose मैं डाल देता हूं इस पे गूगल एड्स। फीचर्ड इमेज इसको चेंज कर देते हैं रिप्लेस इमेज, और इसको बना देते हैं फीचर्ड इमेज, दैट्स इट। और इसे कर देते हैं पब्लिश, पब्लिश, ठीक है, पब्लिश कर दिया। अब यहां आओ ब्लॉग पेज पे और इसको करो रिफ्रेश, देखो आ गया, आ गया ये, इसे क्लिक करो, ये रहा, और ये देखो click here to visit now, ठीक है, परफेक्ट। अब सपोज करो कि ये जो दो ब्लॉग थे ये मैं होम पेज पे भी डालता, डालना चाहता हूं। मैं क्या चाहता हूं, जैसे ही मैं कोई भी ब्लॉग लिखूं वो अपने आप यहां भी ऐड हो जाए, प्लस वो मेरे होम पेज पे नीचे आ जाए, ठीक है। तो मैं गया यहां पे, मैंने किया एडिट विद एलिमेंटर, और उसको जो भी मैं लेटेस्ट ब्लॉग लिख रहा हूं उसको मैं होम पेज पे भी ऐड करना चाहता हूं, राइट, होम पेज पे अपने। तो मैं यहां पे आया और एक नया सेक्शन ऐड किया मैंने, और यहां पे मैंने उठा के क्या डाला, स्पेसर, ठीक है, प्लस मैंने नीचे एक और सेक्शन ऐड किया और यहां पे मैंने ली हेडिंग और यहां पे मैंने लिखा आर लेटेस्ट पोस्ट्स, और इसको मैंने किया सेंटर, इसको मैंने किया स्टाइल, और इसको मैंने किया न्यूनीटो, और इसका कलर चेंज करके कर दिया मैंने ब्लैक, और मैं गया टाइपोग्राफी पे, इसका मैंने कर दिया साइज चेंज। अब यहां मैं नीचे वो ब्लॉक डालना चाहता हूं, ठीक है, तो मैं वापस गया और थोड़ा सा नीचे आओ, ये वाला जो हमने कल डाला था ना, याद है ये वाला, तो उसमें देखो एक ऑप्शन मिलेगा आपको पोस्ट ग्रिड, पोस्ट ग्रिड, ये दिख रहा है, ये पोस्ट ग्रिड, ये उठाया और ये इसके नीचे डाल दिया।
ठीक है, देखो आ गया, जो भी हमने लेटेस्ट पोस्ट लिखे वो आपको देखो यहां दिख रहे हैं। अभी तीन है तो मैं चाहूं तो यहां से इसको चेंज कर सकता हूं। पोस्ट पर पेज सपोज मैं कर देता हूं दो, ठीक है, तो अब ये देखो दो दिखेंगे। और लेआउट सेटिंग्स में आके आप और चेंज कर सकते हो। इमेज शो हो, ठीक है, टाइटल हो, एक्सक्रिप्ट शो करना है तो करो, रीड मोर बटन शो हो, शो मेटा, इसको हटा दो, अब बस इतना दिखेगा। ठीक है, नंबर ऑफ कॉलम्स देखो फोर है तो इसे कर दो टू, देखो दिख रहा है मस्त एकदम। जो भी आप लेटेस्ट ब्लॉग लिखोगे अब वो सीधे आपके होम पेज पे भी आ जाएगा। आ गया ना होम पेज पे, इजी एकदम। ये किया कैसे हमने, जो कल हमने पोस्ट ग्रिड इंस्टॉल किया था उसके थ्रू किया। ठीक है, देखो कितना इजी आ गया यहाँ पे आर लेटेस्ट पोस्ट। ठीक है, वापस आओ और इसे कर दो यहां से अपडेट, परफेक्ट। वापस जाओ और इसे कर दो एग्जिट टू डैशबोर्ड। ठीक है, अब यहां आओ, विजिट साइट करो। अब देखो ये रहा साइट हमारी। एक बार इसे कंट्रोल एफ फाइव कर देते हैं। ये रे, यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये खुल जाएगा ब्लॉग पूरा। ठीक है जी, तो कितना आसान है, हमने ब्लॉग ऐड किया और ब्लॉग में हमने कंटेंट डाला, कंटेंट जो भी हम डालेंगे वो सीधे हमारे ब्लॉग पे आ जाएगा। प्लस हमने क्या किया, अपने होम पेज पे भी हमने वो ब्लॉग ऐड किया। ठीक है, that's it, thank you so much and make sure कि आप ऐसे ब्लॉग इंप्लीमेंट करके चल रहे हो, क्योंकि ब्लॉग बनाना, कंटेंट प्रोड्यूस करना बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप यूट्यूब पे वीडियोस डाल रहे हो तो उसको, उन वीडियोस को आप एज अ ब्लॉग यहां यूज कर सकते हो। ठीक है, thank you so much for watching this lesson.